काफी टाइम बाद एक नया कॉंसर्ट हमें देखने को मिला है और इस बात की खुशी है कि भारतिया entertainment industry के अंदर कुछ नया try करने की कोशिश की गई है और I hope सो आने वाले टाइम में कुछ ऐसे ही unique content या unique idea लाने की की कोशिश की जाएगी नमश्कार दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाला हूं cargo movie के बारे में जो से netflix पर release किया गया इसे direct और right एक इनसान ने किया अराति काधव ने इसमें कास्ट स्वेता त्रिपार्टी विक्रांत मैसी नंदू मादव और बाकिया और इस बात की प्रसंशा करनी तो बनती है कि इसमें at least कुछ हट के try करने की कोशिश की गई है अब इसकी कहानी के बारे में बात करते हैं धरती पर रक्षस आ गई है वो जो बिल्कुल इंसानों की तरह दिखते हैं और इंसानों और रक्षस के बीच में एक शांती समझोता भी हुआ है प्रक्षस ओने अपनी एक इक पैस्शिप जो है एक नहीं बहुत सारी इस पैस्शिप जो लौँच कर रही है जब इनसान मरता है तो इस स्पैस्शिप में जाता है जो जिस वजह से भी उसकी मौत हुई होती है तो कैंसर को पहले ठीक किया जात जाता है ऐसे equipment के पास दिखाए गए फिर इस ठीक करने के बाद इनकी याददास्त को डिलीट किया जाते है memory सारी डिलीट करने के बाद इनको वापस धर्ती पर एक नए जनम के लिए भेज दिया जाते है और इन मरे हुए इनसानों को ही cargo का गया है और एक ऐसी spaceship है 634A ऐसा कुछ करके उसका नाम है जिस पर 75 साल से एक राक्षस जिसका नाम है प्रस्ता जिसे प्ले किया है विक्रांत मेसी ने तो 75 साल से उसी spaceship पर है और वो बहुत जादा एक तरीक से उदास दिखाया गया है काफी जादा बोरिंग ऐसा हो गया है ऐसा उसमें इस character को देखने से पता चलता है और 75 साल पूरे होने के बाद उसको एक assistant दी जाती है उसकी help के लिए जिसका नाम है यूविश्का जब वहां पे जाती है तो इन दोनों की शुरुवात में तो बनती नहीं है क्योंकि यूविश्का की अ इसके बारे मैं बात कर लेते हैं सबसे पहले चीज जो मुझे इसके अंदर मिस लगी वह लगी इसमें जो information जो दी गई हो बहुत जादा कम information दी गई मतलब कि शांती समझाता कैसे हुआ राक्षस धरती के उपर कब आए वो इनसानों जैसे कब कैसे दिखने लगे इन सब च कुछ देर बाद मुवी देखने के बाद मैं थोड़ा confused हो गयार मैंने इस मुवी को वहीं बंद कर दिया अगले दिन मैंने इस मुवी को continue किया जिसे यह पता चला गयार इस मुवी मेरा interest इतना बन नहीं पाया यानि मुवी में interest बिल्ड करना काफी ज़्यादा मुझे लग जब यूविशका आती है तो उसकी चोटी मोटी story दिखा रही जाती है बलकि बताती है कि वह क्यों राक्स मतलब कि spaceship में आई उसने काम क्यों चुना थोड़ी जो भी उसने बताने की कोशिश की जो हमें समझ आई उतनी अच्छी से मतलब हमें उससे करेक्टर से डेवलो मतल थोड़ी थोड़ी वह बातें करने लगते हैं तो उनकी story उसको पता चलती है कि लोगों कैसे वह मरें क्या दिक्कत थी उनकी story क्या थी back में तो थोड़ा बहुत हमें वहाँ दिखा दिया जाता है बाकी तो यूविशका से पहले प्रस्ता कुछ भी जानने की कोशिश नहीं करता एक दरिके से सिर्फ फोर सिर्फ स्पेश्शिप के अंदर ही क्या हो रहा है वही दिखाया गया बाकी जो धरती पे हो रहा है ऐसा कुछ भी इसमें एक थोड़ी सी भी जलक देखने को में नहीं मिलती और कार को जब दोबारा धरती पे जाते हैं तो वह किस रूप में जनम लेते हैं या कौनसा उनका मतलब एज होती है ऐसा कुछ भी इसमें नहीं दिखाया गया और इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजिंग की एक दूसरे को ढूंड लेते हैं ऐसा मरने की बात ऐसा कि इसमें इतना ज्यादा कंफ्यूजिंग था उससे मुझे लगता है कि और ज् इसमें पर्फोर्मेंस की बात करूं देखाया और पर्फोर्मेंस में जो विक्रांत मैसे हैं और स्वेता तरी पाठी है उनको ज्यादा कुछ करने के लिए तो था ही नहीं मतलब इसमें आप जब उनके करेक्टर से जब देखोगे तो बड़े ही कम बोलने वाले थोड़ा उनको काम आ रहा है बस वही करने वाले बस यही दिखाया गया तो पर्फोर्मेंस उतनी अच्छे से आप देख नहीं पाओगे मेरी तरफ से इस मुवी को मैं देना जाओंगा फोर आफ्ट ओफ 10 स्टार अगर किसे ने मुवी देख रहे तो प्लीज कमेंट करके मुझे बत करता है क्योंकि इतनी इंट्रस्टिंग या इतना इंट्रस्ट यह बिल्ड अपने अंदर नहीं कर पाई इस चीज की मैं जुरूर प्रशन सही अप्रिशेट करता हूं कि कुछ हट के ट्राय करने ही कोशिकी लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि कुछ नया होने पर हम उसको बस देखने पहुंच जाएं क्यार बस आज के लिए इतना है इस वीडियो में थैंक्स वॉचिंग इस वीडियो मिलते हैं नेक्स वीडियो में जाएं